Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत मज़े में होंगे। मैं भी बहुत मज़े में हूँ। तो जी मैं हूँ sadaf एंड जो मेरे चैनल पे नए हैं उनका welcome है और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उनको welcome back. तो आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ मेरी PURPLLE haul. मैंने कुछ makeup प्रोडक्ट्स, कुछ beauty प्रोडक्ट्स एक्चुअली मंगाए हैं PURPLLE से, जो कि मुझे रिसीव हो गए हैं। ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने PURPLLE से मंगाए हैं, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैंने क्या-क्या प्रोडक्ट्स मंगाए हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने मंगाई है ये Ny bae की मिनी लिपस्टिक्स। ये आर्गन ऑयल इन्फ्यूज़ लिपस्टिक्स हैं। ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आती हैं और इसकी प्राइस है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़, बट मुझे ये वन थर्टी थ्री रुपीज़ की चार लिपस्टिक्स पड़ी हैं। तो ये मिनी लिपस्टिक्स हैं। अब मैं आपको ये ना ऐसे देखिए, ऐसे कार्डबोर्ड पैकेजिंग में ओपन हो जाती है और जब आप इसे निकाल के देखेंगे ना तो <laughs> सही में ये बहुत छोटी लिपस्टिक्स हैं, एकदम मिनी साइज़ है। मैं आपको इसे निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इत-, ये साइज़ की लिपस्टिक्स हैं। ये मुझे चार लिपस्टिक्स रिसीव हुई हैं इस पैकेट में, तो ये मुझे वन थर्टी थ्री की फोर पड़ी हैं। तो अगर मैं इसका आपको स्वैचेस दिखाती हूँ, ये है इसका शेड वन पिंक, बहुत ही प्यारा शेड है ये एकदम। सेकंड शेड है इसका ये, ये सेकंड शेड है इसका। थर्ड लिपस्टिक जो इसमें है वो है ये। फोर्थ लिपस्टिक जो है इसमें वो बहुत ही प्यारा सा शेड है, ये देखिए। तो ये चार लिपस्टिक्स मैंने ऑर्डर की हैं। इसकी सबसे अच्छी बात ये थी कि इसमें मेंशन था कि आपकी स्किन टोन क्या है, तो आप अपनी स्किन टोन के हिसाब से जो भी किट ऑर्डर करना चाहें वो कर सकते हैं। इसमें चार किट अवेलेबल थी, तो मैंने मेरी स्किन टोन के हिसाब से ये ऑर्डर की हैं, जिसके, जिसमें मुझे ये चार लिपस्टिक रिसीव हुई हैं। तो बड़ी क्यूट सी हैं, अब यूज़ करने पे पता चलेगा कि कैसी हैं और कितनी लॉन्ग लास्टिंग है। बट अगर मैं कलर की बात करूं तो इन चारों के कलर बहुत ही प्यारे हैं और चारों के चारों मुझ पे सूट करेंगे। तो ये तो था मेरा पहला प्रोडक्ट। सेकंड मैंने ऑर्डर किए हैं ये Ny bae के Concealer. मेरे पास कोई भी अच्छा Concealer नहीं था, तो मैंने सोचा मैं Ny bae के Concealer से स्टार्ट करती हूँ। तो ये मैंने दो Concealer, अ, ऑर्डर किए हैं, एक है ऑरेंज Color corrector और एक है Concealer. तो ये मैंने इसमें ऑर्डर किया है, एक है shade number seven orange pretzel और एक है shade number three dark and white chocolate pretzel. ये कुछ इस तरह पैकेजिंग में आते हैं। ये मैंने देखिए ओपन करके देखा था कि कैसा है, तो ये देखिए ये कुछ इस तरह की बॉटल में आते हैं और लिक्विड Concealer इसमें है ये ऐसे। अब मैं यहाँ आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये काफ़ी अच्छा और इजीली ब्लेंड हो जा रहा है ये। तो अभी यूज़ करने के बाद ये भी पता चलेगा कि ये कैसा है। नेक्स्ट मैंने जो ऑर्डर किया है, इसका नेक्स्ट शेड जो है, ये है शेड नंबर सेवन। ये ऑरेंज Color corrector है फॉर डार्क सर्कल्स या फिर डार्क मार्क्स, कोई भी एक्ने वगैरह के मार्क्स हो। वैसे ये देखने में ऑरेंज कलर का नहीं लग रहा, बॉटल में जब मैंने देखा था मुझे लगा कि ये क्या शेड है, बट जब आप इसे ओपन करके देखेंगे तो ये बिल्कुल ऑरेंज Color corrector है। तो बहुत ही प्यारा है और ये काफ़ी पिगमेंटेड और मुझे लग रहा है काफ़ी अच्छा है ये। अब ये भी मैं यूज़ करने के बाद ही बता पाऊँगी कि ये कैसा है। नेक्स्ट जो मैंने मंगाया है वो एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसे लेने के लिए मैं कब से सोच रही थी बट ले नहीं पा रही थी क्योंकि मैं बहुत कंफ्यूज थी और मैं जिसे सही में लगा के चेक करना चाहती हूँ कि वो कैसा है। तो वो है ये अफसा हलाल की Nail paint. ये तीन Nail paint मुझे पड़ी हैं वन फोर्टी सेवन रुपीज़ में। ये मुझे ऑफ़र में मिली हैं। ये अफसा हलाल की हंड्रेड परसेंट हलाल सर्टिफाइड है। तो ये तीन मेरे पास शेड आए हैं, double zero four, double zero two और डबल ज़ीरो सिक्स। तो ये तीन शेड आए हैं मेरे पास और ये कुछ अच्छी बड़ी बॉटल्स हैं। मुझे सही में लगा था कि ये इतनी बड़ी नहीं होगी साइज़ में, और ये क्योंकि वन फोर्टी सेवन रुपीज़ में तीन लिपस्टिक्स थी, शायद इसकी बॉटल बहुत छोटी होगी, बट ये अच्छी खासी साइज़ है इसका। मुझे Nail paint बहुत पसंद है, लेकिन कुछ रीज़न्स की वजह से मैं Nail paint नहीं लगा पाती हूँ। तो मैंने सोचा मैं ये वाले अफसा हलाल के, जो कि एकदम हलाल है, हंड्रेड परसेंट हलाल सर्टिफाइड है, वो ट्राई करके देखती हूँ कि ये Nail paint कैसे हैं। तो इसलिए मैंने ये ऑर्डर किया है। इसे मैं बिल्कुल बहुत ही, इसके लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ रिव्यू करने के लिए कि ये Nail paint सही में ब्रीदेबल है, क्योंकि ये बोलते हैं कि ये Breathable nail paint है एंड हंड्रेड परसेंट हलाल है। Breathable Nail paint मतलब कि जब आप Nail paint ये अप्लाई करेंगे तो इसके अंदर पानी के जो ड्रॉपलेट्स हैं वो चली जाएंगी, तो ये मतलब परमिएबल है एक तरह से। तो अब पता नहीं ये कैसी होंगी, ये तो मैं लगाने के बाद ही इसका अलग से पूरा रिव्यू एंड डेमो दोनों दूंगी, जिसके लिए मैं खुद बहुत एक्साइटेड हूँ। तो ये तो थे मेरे कुछ प्रोडक्ट जो मैंने अभी PURPLLE डॉट कॉम से मंगाए हैं। ये सारे प्रोडक्ट्स मुझे पड़े हैं अराउंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो मैंने काफ़ी, मुझे Affordable haul थी मेरी ये, क्योंकि इतने सारे प्रोडक्ट्स फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मुझे मिल गए <laughs> डिस्काउंटेड रेट पे, क्योंकि आजकल डिस्काउंट चल रहा था। मैंने सोचा जल्दी से जो जो चीज़ें मुझे ज़्यादा ज़रूरी हैं वो मैं मंगा लेती हूँ। तो आप बताइएगा आप इन सारे प्रोडक्ट में से कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जो चाहते हैं कि मैं रिव्यू करूँ, वो मैं डेफिनेटली रिव्यू करूँगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि आपको मेरी आने वाली किसी भी वीडियो का पता चल जाए जब भी मैं नई वीडियो डालूँ। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।